क्या आप भी आपकी स्किन पर गुलाबों जैसा निखार पाना चाहते हैं? आप चाहते हैं कि आपकी स्किन भी हमेशा गुलाबों की तरह खिली खिली फ्रेश नजर आए, आपका चेहरा हमेशा ग्लोइंग नजर आए और स्किन से जुड़ी हुई तमाम समस्याएं जैसे कि झाइयां, झुर्रियां, open pores, tiny bumps, tanning, ये सारी प्रॉब्लम आपको कभी भी ना आए और जिन लोगों को ये प्रॉब्लम आ रखी है उनकी प्रॉब्लम्स भी खत्म हो जाए और उनको भी एक ग्लास स्किन अचीव हो। और ऐसी स्किन को अचीव करने के लिए आपको पार्लर जाकर महंगे महंगे Facial भी ना कराने पड़े, घरेलू तरीके से आप ऐसे स्किन अचीव कर पाए। तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। नमस्ते दोस्तों, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? इस चैनल पर मैं अंकिता सिंह आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सभी भी स्वस्थ हैं, खुश हैं और अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ कि घरेलू तरीकों से किस तरीके से अपनी स्किन को गुलाबों जैसी खिली खिली बना सकते हैं। किचन में रखे हुए सामान से हम इस रेमेडी को बनाएंगे और सबसे अच्छी बात कि लड़के, लड़कियां और बच्चे, हर कोई, हर उम्र के व्यक्ति से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। हंड्रेड परसेंट नेचुरल रेमेडी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो इन FACEPACK को बनाने के लिए सबसे पहले आपको जरूरत पड़ने वाली है गुलाब की पंखुड़ियां यानी रोज पेटल्स की। आप चाहें तो फ्रेश गुलाब की पत्तियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर उसके स्थान पर आप गुलाब की पंखुड़ियों का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
रोज़ पेटल्स यानी कि गुलाब की पंखुड़ियों का पाउडर बनाने से पहले आप ध्यान रखना कि उन्हें पानी से अच्छे से वॉश कर लेना, जिससे कि इसके ऊपर लगी हुई सारी की डर्ट निकल जाए। उसके बाद किसी भी प्लेट में या फिर न्यूज़पेपर पर दूर दूर फैलाकर आप इन्हें सुखा लेना। सुखाने से पहले ध्यान रखना कि कभी भी आपने इन्हें धूप में नहीं सुखाना है। इन्हें हमेशा किसी भी छायादार स्थान पर या फिर किसी भी रूम में फैलाकर सुखा सकते हो। तीन से चार दिन के अंदर ही अच्छे से सूख जाती हैं। अगर आप इन्हें छायादार स्थान पर सुखाते हो तो इनका नेचुरल कलर भी डिस्ट्रॉय नहीं होता है। अब क्योंकि गुलाब की पंखुड़ियाँ अच्छे से सूख गई हैं तो बारी आती है ना ग्राइंड करने की, तो इसके लिए मिक्सी के जार में आप इन्हें डाल लेना और तीन से चार राउंड में आराम से आप इसे पीस देना। जब आप इसे पीसेंगे तो एकदम बारीक पाउडर आपको मिलेगा। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं और फ्रेश हमें पाउडर मिल गया है। क्योंकि इसे हमने घर पे बनाया है तो मिलावट का सवाल ही पैदा नहीं होता है। सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके आप घर पे नीम पाउडर, ऑरेंज पील पाउडर भी बना सकते हो।
इस वीडियो में मैंने आपको सिखाया है कि आप घर पर किस तरीके से गुलाब की पंखुड़ियों का पाउडर तैयार कर सकते हैं। देखिए, कई बार क्या होता है कि हमारे घर पर बहुत सारी गुलाब की मालाएं आ जाती हैं और हम उन्हें ऐसे ही फेंक देते हैं, लेकिन अब से आप ऐसा नहीं करेंगे। आप रोज की पत्तियों को सुखाएंगे, सुखाकर उसका पाउडर तैयार करेंगे, जिस तो आप दो से तीन साल तक इस पाउडर को स्टोर करके रख सकती हैं, बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। आप में से बहुत सारे लोग जो कि स्टूडेंट हैं या फिर किसी भी वजह से घर पर पाउडर तैयार नहीं कर सकते हैं, तो वो रोज पेटल्स का पाउडर ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। कहाँ से खरीदेंगे, कौन सा पाउडर खरीदेंगे, कौन सा पाउडर प्योर है, इन सभी समस्याओं के समाधान के लिए इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने रोज पेटल्स जो कि, अ, hundred percent natural pure powder है उसका लिंक शेयर किया है। आप उसे क्लिक करिएगा और वहां से आप hundred percent natural product purchase कर सकते हैं। बदलते मौसम और पॉल्यूशन की वजह से जिन लोगों की स्किन एक्सट्रीमली ड्राई हो जाती है, स्किन पर रूखापन आने लगता है, तो पहला FACEPACK है ड्राई स्किन वालों के लिए।
आपको आपकी किचन से एक कमाल का इंग्रेडिएंट लेकर आना है, that is मलाई। मलाई के अंदर होता है प्रोटीन। ये प्रोटीन आपकी स्किन पर कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ा देता है, जिससे कि आपकी स्किन पर गाल फटने जैसी समस्या, स्किन का रूखापन खत्म हो जाता है, आपकी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज करता है, नमी देता है और आपकी स्किन पर कमाल के रिजल्ट दिखाता है।
तो इस फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक चम्मच rose petals Powder यानी कि गुलाब की पत्तियों का पाउडर, जैसे कि हमने घर पे बनाया था। साथ ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच मलाई। मलाई की सबकी किचन में इजीली मिल जाती है। थिक मलाई का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। दोनों ही चीज़ों को आपस में मिलाकर इस तरीके का पेस्ट आपने बना लेना है और हमारा फेस पैक बन करके तैयार है। ये फेस पैक ठंडा ठंडा अगर आप लगाएंगे तो आपको बहुत ही रिलैक्स फील होगा।
अब दूसरा फेस पैक उन लोगों के लिए है, गर्मियां आते ही जिन लोगों का चेहरा काला पड़ने लगता है, स्किन पे बहुत सारा नोज के आसपास ऑयल इकट्ठा होने लगता है, उनको पिंपल्स की समस्या होती है, एक्ने की प्रॉब्लम होती है, तो वो ये फेस पैक लगाएं। आपको आपकी किचन से मात्र एक इंग्रेडिएंट उठाकर लेकर आना है, that is दही। दही के अंदर होते हैं प्रोबायोटिक्स और लैक्टिक एसिड। ये क्या काम करता है, आपकी स्किन पे कसावट लेकर आता है, कि स्किन से डेड स्किन सेल्स को बाहर निकाल फेंकता है, आपकी स्किन पर झुर्रियों को खत्म करता है, झाइयों को खत्म करता है। अगर आप दही से अपने चेहरे की मसाज करते हैं तो आपकी एजिंग प्रोसेस को ये स्लो डाउन कर देता है, जल्दी ही बुढ़ापा नहीं आता है, आपकी स्किन लटकती नहीं है। आपकी स्किन ऑयली है तो ये फेस पैक आपको हफ्ते में एक बार लगाना है।
तो दूसरा फेस पैक तैयार करने के लिए मैंने फिर से एक चम्मच rose petals यानी गुलाब की पंखुड़ियों का पाउडर लिया है और मैं इसमें मिक्स करने वाली हूँ कर्ड यानी कि दही। दही कोशिश करना कि आप थिक कर्ड लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको एक पेस्ट मिल जाएगा और यही हमारा फेस पैक है, बन करके तैयार है। आप इसे लगाएं।
तो अब मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा अच्छा फेस पैक। देखिए इसके फायदे बहुत सारे हैं। सबसे पहला फायदा, इसे हर स्किन टाइप के व्यक्ति लगा सकते हैं। अगर आपका स्किन ऑयली है, ड्राई है, कॉम्बिनेशन है, कोई भी आपका स्किन टाइप है, आप इसे लगा सकते हैं। दूसरा फायदा इसका ये है कि इसके अंदर होता है चंदन। चंदन इंग्रेडिएंट का मैंने इस्तेमाल किया है। चंदन क्या काम करता है, आपके चेहरे पर शीतलता देने का काम करता है। अगर आपको छोटी छोटी फुंसियां चेहरे पे आ गई हैं, टाइनी बम्प्स आ गए हैं, तो उसको ये खत्म करता है और आपके चेहरे पर एकदम नमी लेकर के आता है। स्किन सेल्स को हटाता है, एक्सफोलिएशन करता है, स्किन से गंदगी को बाहर निकालता है, आपके पोर्स को डीपली क्लेंज करता है, आपकी स्किन की अंदर से सफाई करता है।
तो तीसरा फेस पैक बनाने के लिए मैंने फिर से एक चम्मच रोज पेटल का पाउडर लिया है और अब मैं इसमें मिक्स करने वाली हूँ Chandan powder. Chandan powder यानी कि सैंडलवुड पाउडर। इसके बाद मैं इसमें रॉ मिल्क ऐड करने वाली हूँ यानी कि कच्चा दूध। कच्चा दूध नहीं है तो आप इसकी जगह पे नॉर्मल मिल्क भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर रॉ मिल्क आपकी स्किन पर कमाल के रिजल्ट दिखाता है। तो कोशिश करना कि आप इस फेस पैक को बनाने के लिए कच्चे दूध का ही इस्तेमाल करें। तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद आपको एक पेस्ट मिलता है और कोशिश करें कि ठंडा ठंडा इस फेस पैक को अप्लाई करें।
Chandan powder आप कहाँ से परचेज करेंगे, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। 100% नेचुरल Chandan powder मैं इस्तेमाल करती हूँ। अगर आप भी वही परचेज करना चाहते हैं जो मैं अपने लिए इस्तेमाल करती हूँ, तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर चेकआउट करिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, इन फेस पैक को आपको अपने चेहरे पे कितनी देर लगा के रखना है। मात्र 10 मिनट के लिए आपने अपने चेहरे पर इन फेस पैक को लगा के रखना है। 10 मिनट के बाद आप पानी से अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेंगे, चाहे तो फेस वॉश भी कर सकते हैं।
उसके बाद आपने अपने चेहरे पे गुलाब जल लगाना है और मॉइस्चराइज करना चेहरे को बिल्कुल मत भूलिएगा। कोई भी अच्छा मॉइस्चराइज चाहे तो आप हिमालय बेबी क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप पतंजलि का एलोवेरा जेल लगा सकते हैं। फेस पैक लगाने के बाद हमेशा चेहरे पे मॉइस्चराइजर लगाएं जिससे कि चेहरे पर नमी बनी रहे। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। ऐसे ही वीडियोस आगे देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे कृष्णा।